Astrology में अभी जो सब्जेक्ट चल रहा है वो रेमेडियल Astrology यानी ग्रहों का उपचार। तो ये कुछ ग्रह जो होते हैं कुंडली में वो शुभ होते हैं, योग कारक होते हैं और वेल प्लेस्ड होते हैं, अच्छी जगह बैठे होते हैं, लेकिन किसी वजह से कमज़ोर हो जाते हैं। कमज़ोर का मतलब कि कैसे कमज़ोर होंगे, या तो उनकी डिग्री के हिसाब से कमज़ोर हों, या वो सूर्य के साथ बैठ के अस्त हो जाएं, या और किसी वजह से कमज़ोर हों। तो जब अगर कमज़ोर होंगे तो वो जब उनकी दशा अंतर्दशा आएगी तो शुभ होते हुए भी उतना अच्छा फल नहीं दे पाएंगे जितना उनसे एक्सपेक्ट किया जाता है। तो ऐसे केस में वहाँ ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, तो उन ग्रहों को ट्रीटमेंट दिया जाता है और उसको रेमेडियल Astrology कहते हैं। और या कुंडली में कुछ ऐसे ग्रह होते हैं जो कि दोषपूर्ण हैं और अशुभ हैं, मारक हैं, बैडली प्लेस्ड हैं, तो ऐसे केस में वो अपनी जब दशा अंतर्दशा आएगी तो मानी बात है ख़राब फल देंगे। तो उसमें कम कष्ट हो जातक को, उसके लिए भी ट्रीटमेंट दिया जाता है, वो भी रेमेडियल Astrology में आता है। तो फिलहाल जो कुंडली में अगर कोई ग्रह शुभ है, योग कारक है और वो किसी वजह से कमज़ोर है, तो उसको स्ट्रेंथ देने के लिए जो ट्रीटमेंट है तो वो रेमेडियल Astrology है। और उसमें एक जो उसका मेथड है उसको सही करने का, वो है रत्न को पहनना। रत्न यानी जेम पहनाया जाता है, उस उस ग्रह से रिलेटेड जो रत्न है उसको पहनाते हैं। <clears throat> तो रत्न को पहनाने से क्या होगा कि रत्न जो है सूर्य की किरणों, सात किरणों से मिलकर बनती है सूर्य किरण। तो उन किरणों में जो उस ग्रह की एक पर्टिकुलर रंग की जो किरण है वो रत्न उसको एब्जॉर्व करता है, अपने आप में समेटता है और उसको कॉन्सेंट्रेट करके शरीर के अंदर भेजता है। तो शरीर में उस रंग की जो कमी है उसको दूर करता है और ग्रह का जो दोष है या कमज़ोरी है उसको दूर करेगा। तो फिर वो ग्रह जब उसकी दशा अंतर्दशा आएगी तो शुभ फल देगा। तो उसी कंटिन्यूएशन में आज जो टॉपिक है वो है शनि। शनि ग्रह जो है ये इनका रत्न होता है नीलम, राइट। शनि ग्रह जो है इनका रत्न है नीलम या ब्लू सफ़ायर भी नहीं वो कहते हैं। ये नीले रंग का होता है, आपने देखा होगा, और इसमें एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है और इनका जो नीला रंग है वो कोबाल्ट की वजह से होता है। इसके अंदर तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड है और जो नीला रंग है इसका वो कोबाल्ट की वजह से है। तो अगर कुंडली में, किसी कुंडली में मान लीजिए कि ग्रह जो है नीलम, सॉरी ये शनि जो है बहुत ही शुभ हैं, योग कारक हैं, वेल प्लेस्ड हैं, लेकिन वो डिग्री के हिसाब से कमज़ोर हैं या वो सूर्य के साथ अस्त हो गए, तो ऐसे केस में उनको स्ट्रेंथ देने के लिए और बल देने के लिए फिर नीलम पहनाया जाता है और उससे उसको स्ट्रेंथ मिलेगी ग्रह को और वो और अच्छा फल देगा। ये पर्पस है इसका। अब ये नीलम कैसे पहनाएं, किस तरह से पहनाएं, क्या विधि है इसकी पहनाने की। तो नीलम को एक तो सोने या चांदी की अंगूठी में आप बनवाइए, वो किसी में बनवा सकते हैं, चाहे सोने की अंगूठी हो चाहे चांदी की अंगूठी में इसको जड़वा लीजिए, इसको बनवा के। और इसके अलावा शनिवार, क्योंकि ये शनि का जो दिन है वो शनिवार है, तो शनिवार को रा, रात के समय या सायंकाल को सनसेट के बाद इसको धारण करते हैं। तो इसको पहले आप कच्चे दूध और या गंगा जल से आप धो के शुद्ध कर लें, ये जो अंगूठी बनाई है आपने। और इसके अलावा फिर धूप दीप जला के थोड़ा पूजा करें और इसके बाद फिर एक माला रुद्राक्ष लीजिए, उसमें 108 दाने होते हैं। तो ये जो शनि से रिलेटेड जो मंत्र हम आपको बताने जा रहे हैं, इसको 108 बार आप पढ़िए, तो इससे वो जो नीलम है और अंगूठी है वो अभिमंत्रित हो जाएगी और फिर उसका ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इससे जो रिलेटेड मंत्र है हम आपको बताते हैं, वो मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्रो सह शनिये नमः। फिर से देखिए, ओम प्राम प्रीम प्रो सह शनिये नमः। इस तरह से आप 108 बार इस मंत्र को का जाप करें, इसको बोलें, उच्चारण करें, तो वो जो अंगूठी है आपकी, वो नीलम है, वो अभिमंत्रित हो जाएगा। और तब इसको आप राइट हैंड की मिडिल फिंगर में, राइट हैंड की जो मिडिल फिंगर है इसमें आप धारण करें। और इस तरह से अंगूठी होनी चाहिए कि वो स्किन को टच करती रहे। अब कितने रत्ती का पहने, कितने वेट का पहनना चाहिए, तो इसके लिए आपको बताया कि वो 12 रत्ती के लिए, सॉरी 12 केजी के लिए एक रत्ती होता है। तो अगर किसी व्यक्ति का एक एवरेज वेट मान लीजिए 60 केजी है, तो 60 को आप 12 से डिवाइड कर दें तो 12 पंजे 60, मतलब वो 5 रत्ती का उसको पहनना है नीलम। तो 5 रत्ती जो है अगर वो सवाए में हो, यानी सवा पाँच हो, सवा छः हो तो बहुत अच्छा है, लेकिन पौन में नहीं होना चाहिए, राइट। पौन में वो उसका वेट नहीं होना चाहिए, वो सवाए में होना चाहिए। अगर किसी को नीलम नहीं मिल पा रहा है या नीलम बहुत महंगा है, मान लीजिए ये भी कॉस्टली एक रत्न है, तो अगर नीलम नहीं मिल पा रहा है तो इसका उपरत्न आता है नीली, उसको कहते हैं नीली, ये गाढ़े नीले रंग का होता है, तो नीली आप पहन सकते हैं। या एक बिछुआ का पेड़ होता है, बिछुआ की जड़ आप ले लीजिए कहीं से और उसको नीले कपड़े में बांध के और शनिवार को सनसेट के बाद आप राइट आर्म में इसको बांध लें। कपड़े में थोड़ा छेद कर दीजिए जिससे कि जड़ जो है आपकी स्किन को टच करती रहे, ये पर्पस है इसका, राइट। इस तरह से तो आपको बताया ये धारण करने की विधि है। अब इसको कौन व्यक्ति पहने कौन ना पहने, क्योंकि इसका असर बहुत तेज़ होता है। ये शनि का रत्न है, इसका असर बहुत ज़्यादा होता है, बहुत तेज़ जल्दी होता है, तो इसलिए खूब सोच समझ के ही इसको बताना चाहिए किसी को और व्यक्ति को पहनना चाहिए इसको। तो ये हमेशा जो है ये रत्न नीलम है, ये एक तो जन्म लग्न के अनुसार ही पहना जाता है, कभी जन्म राशि के अनुसार मत पहनिए इसको। जन्म राशि के अनुसार या दशा, अंतरदशा, गोचर, लोग राय देते हैं दशा चल रही इसकी पहन लो, या गोचर में बहुत बढ़िया इस समय इसको पहन लो, वो सब गलत है, नहीं पहनना चाहिए। इसको आप सिर्फ जन्म लग्न के अनुसार ही पहने। अब जन्म लग्न जो है वो बारह तरह की लग्न होती है, तो आपको एक एक करके लग्न बताते हैं कि किस लग्न वाला व्यक्ति नीलम पहन सकता है और कौन व्यक्ति इसको नहीं पहन सकता, किस लग्न वाला, राइट।
अब एक एक करके लग्न लेते हैं। मान लीजिए कि ये लग्न ये मेष लग्न है, यहाँ एक नंबर राशि लगी है, ये मेष लग्न हो गया। तो अब इसमें देखिए कि शनि जो है योग कारक है कि नहीं, तो ये दस और ग्यारह नंबर के लॉर्ड बनते हैं। दस नंबर यानी दशमेश, ग्यारह नंबर यानी एकादशेश, तो दशमेश और एकादशेश हुए। लेकिन ये ये तो अच्छा हाउस है, दस और ग्यारह ये भी लाभ स्थान है, अच्छे हाउस के लॉर्ड हो गए। लेकिन यहाँ पर जो लग्नेश है मंगल, इसके ये शत्रु हैं, तो इसलिए क्या हुए, ये तो न तो योग कारक हुए न ही ये मारक हुए, तो इसलिए ये सम हो गए। तो सम वाली जब कंडीशन आती है तो उसमें जब शनि की दशा अंतर्दशा हो और आपको कोई स्पेशल एडवांटेज लेना है उससे, अब एडवांटेज किसका लेंगे आप, यहाँ दस नंबर के लॉर्ड हैं, यानी सर्विस से रिलेटेड सर्विस किसी को मिलनी है, या सर्विस में प्रमोशन है, या कुछ मनचाहा ट्रांसफ़र है, या या बिजनेस से रिलेटेड कोई, या कैरियर संबंधी कोई चीज़ हो, तो वो एडवांटेज लेने के लिए आप इसको टेम्परेरी धारण कर सकते हैं। जिस समय शनि की दशा अंतर्दशा हो तो कुछ समय के लिए इसको पहनिए और उसका जो आपका पर्पस सॉल्व हो जाए तो इसको तुरंत उतार दीजिए, क्योंकि ये शरीर का, ये जो शरीर को व्यक्त कर रहा है यानी लग्नेश है, तो लग्नेश माने शरीर, तो लग्नेश मंगल के शत्रु हैं, तो ये शरीर को नुकसान पहुंचाएंगे, इसलिए इसको सिर्फ टेम्परेरी कुछ समय के लिए धारण किया जा सकता है। अब सेकंड ये लग्न देखते हैं, वृख लग्न। ये वृख लग्न देखिए, इसमें नौ और दस नंबर के लॉर्ड बनते हैं, नौ और दस के लॉर्ड बनेंगे, स्वामी बनेंगे शनि। तो नौ यानी त्रिकोण हो गया, दस यानी केंद्र हो गया, तो ये तो बहुत बढ़िया योग कारक हो गए, यानी ये केंद्रेश भी हुए, त्रिकोणेश भी हुए, और इसके अलावा लग्नेश शुक्र के ये मित्र हैं, इसलिए बिल्कुल योग कारक हैं। तो ऐसा शनि कुंडली में अगर वो केंद्र में हो, एक चार सात दस त्रिकोण एक पाँच नौ में हो, और इसके अलावा यह दो नंबर ग्यारह नंबर हाउस में बैठा हो तो आप पहन सकते हैं। लेकिन अगर वो तीन छः आठ बारह में बैठा हो, अगर शनि जो है तीन छः आठ बारह में हो, तब इसको नहीं पहना जाएगा। ये वेल प्लेस्ड होना चाहिए, और वेल प्लेस्ड है, योग कारक है, लेकिन वीक है, इसलिए तो आप पहन रहे हैं, लेकिन वेल प्लेस्ड होना ज़रूरी है। अगर तीन छः आठ बारह में होगा तो फिर वहाँ नहीं पहन सकते। ये तीसरी लग्न में मिथुन लग्न देखते हैं, राइट। मिथुन लग्न देखिए, यहाँ तीन नंबर राशि लिखी हुई है, तो तीन नंबर राशि के लिए ये शनि जो बनेंगे आठ और नौ के लॉर्ड बनेंगे, यानी अष्टमेश और नौमेश बने, नौमेश यानी भाग्येश हो गए, तो ये चूंकि त्रिकोणेश है इसलिए योग कारक हुए। और इसके अलावा लग्नेश बुध होगा यहाँ तीन नंबर राशि का, तो इसके मित्र भी हैं। ऐसे केस में अगर कुंडली में ये शनि जो है वेल प्लेस्ड हो, केंद्र में हो, त्रिकोण में हो, दो नंबर में हो, ग्यारह नंबर में हो, तब इसको पहना जा सकता है। लेकिन अगर ये तीन छः आठ बारह में बैठे हैं उस कुंडली में, तीन नंबर छः नंबर आठ नंबर बारह नंबर में बैठे हैं, वहाँ मत पहनिए। या ऐसी राशि जहाँ ये नीच के हो रहे हैं, तो ये मेष राशि में नीच के होते हैं, तो ग्यारह नंबर हाउस में देखिए ये नीच के हो जाएंगे। ये जब तीन नंबर या राइट, यहाँ मिथुन लग्न में तीन नंबर यहाँ होगा, दो यहाँ पे एक नंबर यहाँ आएगा, यानी एक नंबर राशि जो है उस समय एलेवेंथ राशि में, एलेवेंथ हाउस में आ जाएगी मिथुन लग्न में। तो या तो तीन छः आठ बारह में हो या इलेवेंथ हाउस में अगर बैठे हैं तो वहाँ इस चूँकि नीच के हो जाएंगे इसलिए नहीं पहनना है, राइट। इसके पहले आपको मेष लग्न बताया, मेष लग्न में भी वेल प्लेस्ड होना चाहिए, मैं यानी केंद्र में हो, त्रिकोण में हो, और लेकिन अगर तीन छः आठ बारह में हो तो ना पहने। और इसके अलावा इसकी नीच राशि देखिए, यहाँ पर नीच राशि जो है इनकी यही हो जाएगी। नीच राशि जो है शनि की होती है मेष राशि। तो मेष लग्न जो आपको बताया था, मेष लग्न में लग्न में अगर बैठे हो तो मत पहनिए क्योंकि वहाँ नीच के होते हैं। फिलहाल अभी आपको हमने एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर लग्न के बारे में बताया। अब ये आपको चार नंबर लग्न के बारे में बताते हैं। चार मतलब कर्क लग्न हो गया। तो कर्क लग्न में जो शनि बनेगा ये सात और आठ नंबर के लॉर्ड बनेंगे। सात नंबर यानी सप्तमेश, आठ नंबर यानी अष्टमेश हो गए। सप्तमेश अष्टमेश ये तो बुरी तरह से मारक हो गए। सप्तमेश मारक स्थान के स्वामी, अष्टमेश मारक स्थान के स्वामी हो गए। और इसके अलावा ये जो लग्नेश चंद्रमा है इसके शत्रु हैं, इसकी वैसे ही मारक हैं। तो कर्क लग्न वाला तो इसको पहन ही नहीं सकता किसी हालत में। कर्क लग्न वाले को शनि, ये शनि का जो रत्न है नीलम, इसको नहीं पहनना चाहिए, राइट। अब इसके बाद सिंह लग्न देखिए, तो यहाँ पाँच नंबर राशि लिखी हुई है सिंह लग्न। तो सिंह लग्न में ये छः नंबर और सात नंबर के लॉर्ड बनेंगे। ये देखिए छः नंबर पाँच नंबर लग्न के लिए ये षष्ठेश और सप्तमेश बनेंगे। षष्ठेश सप्तमेश दोनों ही ये, ये, ये तो रोग का स्थान हो गया, ये मारक स्थान के स्वामी बन गए छः सात, इसलिए यह मारक हो गए। इसके अलावा लग्नेश सूर्य के शत्रु हो गए, तो यहाँ पूरी तरह से मारक हो गए। यहाँ सिंह लग्न वाला भी इसको नहीं पहन सकता। अब कन्या लग्न देखिए, यहाँ अगर छः नंबर राशि लिखी हुई है तो कन्या लग्न वाले में क्या होगा, ये जो शनि है वो यहाँ कन्या लग्न में पाँच और छः नंबर के लॉर्ड बनेंगे। पाँच नंबर यानी पंचमेश, छः मने षष्ठेश, चूँकि त्रिकोणेश त्रिकोणेश बनेंगे इसलिए योग कारक हो गए। और इसके अलावा ये कन्या लग्न में जो लग्नेश बुध है उसके ये मित्र भी हैं, तो इसलिए यहाँ पर योग कारक हुए। तो कन्या लग्न वाला जातक नीलम पहन सकता है, लेकिन शर्त यह है कि वो इसका शनि जो है वो वेल प्लेस्ड होना चाहिए, यानी केंद्र में हो, एक चार सात दस त्रिकोण एक पाँच नौ या दो नंबर ग्यारह नंबर हाउस में बैठा होगा तब ये पहन सकते हैं, राइट। लेकिन अगर तीन छः आठ बारह में अगर शनि बैठा है कन्या लग्न कुंडली में तो वो नहीं पहन सकता, क्योंकि वो बैडली प्लेस्ड है, वो जगह अच्छी नहीं है, तीन छः आठ बारह में नुकसान पहुंचाएगा। तुला लग्न देखिए, सात नंबर की राशि है यहाँ पे, तो तुला लग्न में चार और पाँच के लॉर्ड बनते हैं, चार नंबर पाँच नंबर, चार नंबर केंद्र हो गया, पाँच त्रिकोण हो गया, यानी चतुर्थेश पंचमेश हो गए, तो बहुत बढ़िया योग कारक हो गए। और इसके अलावा लग्नेश शुक्र के ये मित्र हैं, तो हर तरह से योग कारक हैं। तो ऐसा ये तुला लग्न की कुंडली में अगर शनि जो है वो वेल प्लेस्ड हो, एक चार सात दस केंद्र त्रिकोण एक पाँच नौ या दो नंबर ग्यारह नंबर में होगा तो व्यक्ति इसको पहन सकता है। लेकिन अगर ये तीन छः आठ बारह में बैठा हो तब इसको नहीं पहन सकता। तीन छः आठ बारह में बैठा हो, या देखिए यहाँ पर ये तुला लग्न कुंडली में अगर यहाँ सात होगी तो यहाँ एक नंबर राशि आ जाएगी, यहाँ ये शनि नीच के हो जाएंगे। तो यहाँ पर तीन छः आठ बारह में हो या सप्तम हाउस में बैठे होंगे तो यहाँ नीच के हो गए, डिबिलिटेटेड, तब उसको नहीं पहन सकते। वृश्चिक लग्न की कुंडली देखिए, आठ नंबर अगर राशि है तो आठ नंबर में तीन और चार नंबर के लॉर्ड बनते हैं, तीन नंबर और चार, तीन नंबर हाउस अच्छा नहीं है, तो ये तीन नंबर नहीं, चार नंबर हाउस बढ़िया है, इसके लॉर्ड तो हो गए, लेकिन यहाँ पर वृश्चिक लग्न का मतलब आठ नंबर है, इसके स्वामी जो है वो मंगल हुए, तो तीन और चार के लॉर्ड बन के लग्नेश मंगल के शत्रु हो गए, राइट। तो ऐसे केस में, और ये इसके अलावा ये यहाँ पर लग्नेश मंगल के तो शत्रु हुए, और इसके अलावा ये यहाँ पर सम हो जाएंगे, क्योंकि ये चार नंबर राशि जो है, चार नंबर हाउस के लॉर्ड बनकर ये अच्छे हाउस के लॉर्ड हैं, हालांकि लग्नेश मंगल के शत्रु हैं, तो यहाँ पर सम हुए। तो ऐसे केस में अगर चार नंबर से आपको कुछ एडवांटेज लेना है, जिस समय शनि की दशा अंतर्दशा चल रही है, तो ज़मीन से, मकान से, खेत खेत खलिहान से, एग्रीकल्चर से, या पॉलिटिक्स में आदमी है तो उसको जनता से सपोर्ट लेना है, तो ऐसे केस में, क्योंकि जनता का भी घर है, तो ऐसे केस में टेम्परेरी इसको पहना जा सकता है, टेम्परेरी पहन सकते हैं थोड़े समय के लिए, उसके बाद इसको उतार दीजिए। लेकिन उस टेम्परेरी पहनने के लिए भी वृश्चिक लग्न की कुंडली में ये वेल प्लेस्ड होना चाहिए, इसका प्लेसमेंट अच्छा होना चाहिए, केंद्र में हो, त्रिकोण में हो, या दो नंबर ग्यारह नंबर में हाउस में हो, तब आप कुछ समय के लिए इसको पहन सकते हैं। लेकिन अगर तीन छः आठ बारह में हो तो फिर बिल्कुल नहीं पहन सकते, नहीं पहन सकते, राइट। धनु लग्न की कुंडली देखिए, सेजिटेरियस, या नौ नंबर यहाँ राशि लिखी हुई है, तो धनु लग्न की कुंडली में दो नंबर और तीन नंबर के लॉर्ड बनते हैं, दो और तीन। अब ये मारक स्थान हो गया, ये तीन नंबर जो है यहाँ पर ये भी अच्छा स्थान नहीं है। देखिए ये आयु मृत्यु का स्थान है, अष्टम, अष्टम से अष्टम ये भी आयु का स्थान है, इस आयु के स्थान का द्वादश यानी ये मृत्यु का स्थान हो गया, तो तीन नंबर तो वैसे ही अच्छा हाउस नहीं है, दो नंबर मृत्यु का स्थान हो गया, तो ये दो और तीन के लॉर्ड बनके यहाँ पर ये मारक हो गए। और इसके अलावा ये धनु लग्न की कुंडली में यहाँ इसके जो लग्नेश हैं, यहाँ पर ये गुरु हैं, तो गुरु से ये ये श्रेणी ही अलग है इनकी, यानी ये ये दैत्यों की श्रेणी में है शनि, और ये जो है ये जो क्या नाम गुरु हैं ये देवताओं की श्रेणी में है, इनकी श्रेणी अलग हो गई, राइट। तो ये ऐसे केस में यहाँ पर ये धनु लग्न की कुंडली में इनको नहीं पहनना चाहिए, ये आप नहीं पहन सकते इसको, राइट। मकर लग्न की कुंडली देखिए, कैप्रिकॉर्न, मकर यहाँ दस नंबर राशि लिखी हुई है, तो मकर लग्न की कुंडली है तो एक नंबर और दो नंबर के लॉर्ड यहाँ यहाँ तो लग्नेश ही बन गए, लग्न दस दस और ग्यारह दो राशियाँ हैं इनकी, तो दस और ग्यारह यानी लग्नेश बने, द्वितीयेश बने, सेकंड के लॉर्ड बने, तो योग कारक हो गए। तो ऐसा मकर लग्न की कुंडली वाले जो जातक है उसकी कुंडली में अगर शनि वेल प्लेस्ड है, यानी केंद्र में हो, एक चार सात दस त्रिकोण एक पाँच नौ में हो या दो नंबर ग्यारह नंबर में हो, तो इसको व्यक्ति पहन सकता है नीलम, लेकिन उसके लिए ये वेल प्लेस्ड होना चाहिए। लेकिन सपोज़ अगर ये तीन छः आठ बारह में बैठा हुआ है या नीच राशि देख लीजिए इनकी कहाँ है, तो दस नंबर अगर है तो दस ग्यारह बारह एक, यहाँ पे एक नंबर राशि इनकी नीच राशि है। अगर यहाँ फोर्थ हाउस में अगर बैठे हो तो आप नहीं पहन सकते। तीन छः आठ बारह में बैठे हो या फोर्थ हाउस में बैठा हो ये शनि, तो ऐसे केस में यहाँ मकर लग्न की कुंडली वाला इसको नहीं पहन सकता। बाकी केंद्र में मतलब एक सात दस में हो, त्रिकोण एक पाँच नौ में हो, दो नंबर ग्यारह नंबर में हो, तो आराम से इसको पहना जा सकता है। कुंभ लग्न की कुंडली देखिए, यहाँ ग्यारह नंबर राशि लिखी हुई है। कुंभ लग्न में ये एक और बारह के लॉर्ड बनते हैं, एक और बारह। अब ये इनकी मूल त्रिकोण राशि यहीं पर है, लग्न में है, तो ये, ये योग कारक हुए, लग्नेश हुए और द्वादशेश हुए, तो इसके मतलब ये योग कारक हो गए। तो ऐसा शनि लेकिन उस कुंडली में अगर वेल प्लेस्ड है, यानी केंद्र में एक चार सात दस या त्रिकोण एक पाँच नौ में या दो ग्यारह में बैठा है, तो आप इसको पहन सकते हैं। लेकिन अगर तीन छः आठ बारह में शनि बैठा है कुंभ लग्न में, तो आप नहीं पहन सकते। मीन लग्न देखिए, मीन लग्न में ग्यारह और बारह के लॉर्ड बनते हैं। यहाँ बारह है तो यहाँ पे ग्यारह आएगा, यहाँ दस आएगा, यानी द्वादशेश और एकादशेश ग्यारह और बारह नंबर के लॉर्ड बने। और लग्नेश गुरु के ये आपको बताया कि श्रेणी ही अलग है, ये ये दैत्यों की श्रेणी की हैं, ये देवताओं की श्रेणी के हैं, तो ये जो है आपस में नहीं बनती, इनकी एंटी पार्टी है ये। तो ऐसे केस में ये जो है इसको आप नहीं पहन सकते। इसके अलावा एलेवन और ट्वेल्व के लॉर्ड हैं, लग्नेश के का एंटी पार्टी हो गया, तो ऐसे केस में ये मारक हो गए और यहाँ पर आप इसको नहीं पहन सकते। मीन लग्न वाली कुंडली का जातक जो है वो नीलम नहीं पहन सकता। तो ये रत्न बहुत तेज़ असर करता है, बहुत फास्ट असर करता है। तो खूब सोच समझ के जितना हमने आपको बताया इसको आप ध्यान से देखें, स्टडी करिए, तभी इसको पहना जाता है, ऐसे नहीं पहना जाता, बहुत बुरी तरह नुकसान करता है नहीं तो फिर ये। तो इसको जो ये और एक दूसरी बात की सिर्फ जन्म लग्न के अनुसार ही देखें, जन्म राशि या दशा अंतरदशा गोचर ये सब ऐसे मतलब नहीं है। ये सिर्फ जन्म लग्न के अनुसार ही जो आपको बताया कि जो जन्म लग्न रिकमेंडेड है इसके लिए, वहीं पर वहाँ भी वेल प्लेस्ड हो तभी आप पहन सकते हैं, अदरवाइज़ नीलम नहीं पहना जाता। फिलहाल ये Lecture नंबर 305 है, तो अभी तक जिसने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये बहुत ही बढ़िया लेक्चर्स हैं और बहुत ही इंफॉर्मेटिव और बहुत ही यूज़फुल चीज़ें हैं आपको जो बताई जा रही हैं। इसको आप ध्यान से देखें, स्टडी करिए और अगर सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, जिससे कि एक के बाद एक लेक्चर्स आपके पास आते जाएं और आप इसको आसानी से समझ सकें। Thank you.